हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम ba 4th semester के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करेंगे Geography की। Geography के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपको यहाँ पर बताए जाएंगे। ये वो टॉपिक्स हैं जो कि आपके अभी तक हुए यूनिवर्सिटीज़ में पूछे गए प्रश्न हैं और बार-बार पूछे गए हैं। अब तक बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में हो चुका है और वहाँ से ही आपको चुन-चुन के टॉपिक्स दिए जा रहे हैं जो कि हर एक यूनिवर्सिटी में पूछे गए हैं। हर एक चैप्टर से मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक आपको बताया जाएगा। इसमें मोस्ट 15 टॉपिक्स हैं जिसको आप अगर पढ़ लेते हैं तो आपको हर एक क्वेश्चन यहाँ से मिल, देखने को सीधे-सीधे पेपर में मिल जाएगा। आप यह सोचेंगे कि हर एक चैप्टर का यहाँ पर नाम दिया गया है या उस प्रकार से दिया गया है, लेकिन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा हर एक चैप्टर में बहुत सारे टॉपिक्स हैं, लेकिन उनमें से जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो आपको यहाँ पर बताए जाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ अगर आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं हर एक क्लास की तो TELEGRAM चैनल ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला टॉपिक क्या है। पहला टॉपिक हमारा क्या है, आर्थिक भूगोल, परिभाषा, प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आपके सिलेबस का नाम भी क्या है, आर्थिक भूगोल, economic geography. तो इसकी परिभाषा आप देख लेंगे, आर्थिक भूगोल किसे कहते हैं, इसकी प्रकृति क्या है और इसका विषय क्षेत्र क्या है, मतलब आर्थिक विषय, आर्थिक भूगोल जो है उसका क्षेत्र कौन-कौन सा है। ये जो दूसरा टॉपिक है डी विटलेसी के विश्व के कृषि क्षेत्र, ये चैप्टर तो हमने आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया है और यह आपको हर एक क्वेश्चन पे, मतलब हर एक यूनिवर्सिटी के पेपर में क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तीसरा क्या टॉपिक है, संसाधन, परिभाषा, वर्गीकरण, संरक्षण। इस वीडियो में आपको बस टॉपिक बताए जा रहे हैं, टॉपिक को एक्सप्लेन नहीं किया जाएगा क्योंकि आप ये वीडियो तभी देखेंगे, खासकर लोग देखते हैं जब उनका एग्जाम होने वाला रहता है, तो उनके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दिए जा रहे हैं और यही टॉपिक्स बस वो पढ़ लीजिए, देखिए आपके हर एक प्रश्न यहीं से मिलते हैं या नहीं। अगला प्रश्न क्या है, मत्स्य उद्योग। अगला टॉपिक जो है मत्स्य उद्योग। उसके बाद कौन सा टॉपिक है हमारा, फिफ्थ नंबर टॉपिक है खनन। छठा है विश्व के वनों का प्रकार, मतलब विश्व में पाए जाने वाले कितने प्रकार के वन होते हैं, उनके प्रमुख प्रकारों के बारे में अच्छे से जान लेना है। आपसे सीधे-सीधे प्रश्न पूछ सकता है कि विश्व के वनों के प्रकार के बारे में संक्षिप्त में बताइए या उसका विश्लेषण करने के लिए आपके 10 नंबर क्वेश्चन में दे देगा। ये दूसरा, मतलब पहले विटलेसी का सिद्धांत जो था कृषि के क्षेत्र में वो बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट था, और इ-, उसके बाद ये इम्पॉर्टेंट है बॉल थ्यूनन के कृषि अवस्थिति सिद्धांत। इसके बाद कौन सा टॉपिक है, उद्योग के स्थानीयकरण, मतलब उद्योग जो है उसका स्थान कैसे चूज किया जाता है, कहाँ पर होता है, अलग-अलग प्रकार की बातें हैं, प्रमुख बातें जो आप पढ़ लेंगे। अगला टॉपिक क्या है, ब्रिटेन तथा चीन के सूती वस्त्र उद्योग।
आगे बात करेंगे, अगला टॉपिक हमारा है परिवहन जल स्थल वायु। मतलब परिवहन किस प्रकार से जल में होता है किसी और स्थल में मतलब भूमि पर और वायु में किस प्रकार से होता है और क्या क्या साधन है, इसको आप अच्छे से देख लेंगे। अगला क्या है, विश्व व्यापार, वर्ल्ड ट्रेड, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, इंटरनेशनल ट्रेड। आपको इन सब के बारे में अच्छे से जान लेना है। आप अच्छे से एक बार पढ़ लेंगे, उसके बाद आप बना बना कर भी लिख सकते हैं। अगला हमारा टॉपिक क्या है, इस अगला हमारा टॉपिक है वैश्वीकरण, परिभाषा एवं विशेषताएं। वैश्वीकरण किस प्रकार से होता है, वैश्वीकरण की परिभाषा क्या है और उसकी विशेषताएं क्या हैं। अगला टॉपिक हमारा लौह इस्पात, जापान में लौह इस्पात, रूस में, अमेरिका में, भारत में, इन सब जगहों के लौह इस्पात के बारे में आपको पढ़ना है। और आपका लास्ट टॉपिक है विश्व चीनी उद्योग। इन चौदह टॉपिकों को अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं, गारंटी के साथ हम कह सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन में से आपको एट्टी परसेंट क्वेश्चन तो यहाँ से ही देखने को मिलेंगे। आप बस इन टॉपिक्स को अच्छे से तैयार कर लीजिए, एक बार बस पढ़ लीजिए, आप अच्छे से लिख ले जाएंगे। साथ ही साथ आप मॉडल पेपर देख लीजिए, इन्हीं टॉपिक से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और ये वीडियो इसलिए थी जिससे आपको अंतिम समय में तैयारी करने में सहायता प्राप्त हो। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप चाहते हैं इन सभी टॉपिक्स को एक्सप्लेन करके बताया जाए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।